हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, हम आज इस वीडियो में आपको बताएँ बताएँगे कि एक रेबिट के जो बच्चे हैं उनको माँ से अलग रखना चाहिए, साथ में रखना चाहिए, कितने दिन बाद में अलग करना चाहिए। तो ये हमारी देखिए फीमेल रेबिट है जिसने ये देखो यहाँ पे छः सुंदर सुंदर बच्चे दिए हैं। ये देखो इनकी आंखें भी खुल गई है, ये देखिए आंखें भी खुल गई है इनकी। तो ये देखिए छः बच्चे हैं। और तो ये देखिए यहाँ पे बहुत तंदुरुस्त बच्चे हैं। इनका अब की बार इस फीमेल का हमने जो हमारे पास में एक अंगूरी रेबिट है उसके साथ मीटिंग करवाई थी, तो बच्चे अच्छे हैं, सभी के लंबे बाल है। तो फ्रेंड्स मैं यही बताता हूँ, फीमेल रेबिट बहुत अच्छे से केयर करी है। तो इनको जब तक दूध पीते हैं, मतलब दूध पीते हैं मतलब एक महीने तक बच्चों को साथ में ही रखना चाहिए। जब तक दूध पीते रहे फीमेल को उनके साथ में रखना चाहिए, क्योंकि फीमेल कभी भी अपने सामने दूध बहुत कम फीमेल होती है जो अपने सामने पिलाती है। कभी भी अपने नज़र में बहुत कम आती है फीमेल दूध पिलाते हुए। तो इसलिए क्या है कि वो दिन में दो बार पिलाती है, तीन बार पिलाती है, रात में पिलाती है, कभी भी अपने अनुसार वो दूध पिलाती रहती है। तो बच्चों को फीमेल रेबिट के साथ में ही एनी टाइम रखना चाहिए। वो जब अपना मन करे वो आराम से, उसको पता रहता है एक माँ को कि किस टाइम दूध पिलाना है। और उसके बाद में जब बच्चे आंखें खुल जाए, खाने पीने लग जाए, फिर भी महीने पहले, महीने भर पहले बच्चों को अलग नहीं करना चाहिए। उसका रीज़न ये है कि अगर आप दूध नहीं पिलाते हो और एकदम से छोटे बच्चों को फिर वो चारा खाने लग जाते हैं, तो हरा चारा खाते हैं, तो चारा खाते खाते क्या है कि फिर उनके लूज मोशन वाली प्रॉब्लम हो जाती है। और एक बार लूज मोशन की प्रॉब्लम छोटे बच्चों में आ गई तो फिर उनका बचना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए क्या है कि उन बच्चों को माँ के साथ में रखना चाहिए, तो वो हरा चारा भी खाता रहे, दूध भी पीता रहे, तो फिर क्या है कि वो महीने भर बाद में फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आती। अगर माँ से अलग कर देते हैं तो वो अपने अनुसार चारा खाते रहते हैं और ड्राई फ्रूट भी खाते रहते हैं, फिर कुछ भी खिलाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम यही बता रहे थे कि एक छोटे बच्चे रहते हैं उनको कब तक कहाँ तक कब अलग करना चाहिए, फीमेल रेबिट के साथ कब तक साथ में रखना चाहिए, या बच्चे देने के तुरंत बाद में फीमेल को अलग करना चाहिए। तो हम इस वीडियो में यही बता रहे हैं कि फीमेल रेबिट एनी टाइम कभी भी दूध पिला सकती है, कभी भी दूध पिलाती रहती है, अपने सामने पिलाती नहीं है। तो इनको क्या है कि साथ में ही रखना ज़रूरी होता है और महीने भर तक तो फीमेल का दूध ही पिलाना चाहिए बच्चों को। हरा चारा खाने लग जाए तो भी दूध पीते रहेंगे, तो कभी भी लूज मोशन वाली प्रॉब्लम नहीं आती है।